कोई अगर राजस्तान में जन्मा पलाब बड़ा हुआ है, वहाँ पानी की दिक्कत रहती है, टेंपरेचर भी जादा रहता है, लेकिन उन सब डिपिकल्टेज के बावजूद भी वो जब बड़ा हो जाएगा, कहीं दूसरे जगे रहेगा, तो वो डिफिनेटली चाहेगा क कि मैं वहाँ पिर से लोट करके जाओ, वादी क्योंकि अपने आप में एक स्वर्ग है, कतई उसमें कोई भी उससे दोर आए नहीं रखेगा, हर कोई इससे मुतफिक हो जाएगा, तो यहाँ से जो कश्मीरी पंडिल पिछले 30 साल के आर्सा में, दूसरे एरियाज में गये ह और कुछ एक कंट्री के इवन दूसरे मुलकों के लिटरपल्टन सीटीज में भी गया है, अपने अपनी रोजी रोटी वो आची कमा रहे है, डेफिनेटली, लेकिन तो भी जो है उनको यहाँ की जो है रहा जरूर सताती है, और काफी लोग यहाँ आते है, पिसली साल से ज जबीन, घर बगएरे कहीं, अगर टूटे-पूटे थे, उनको दूरुस्त करना सुरू कर दिया है, तो मुझे लगता है कि डेफिनेटली काफी लोग आएंगे, जहां तक गौवर्मेंट इनिशियोटिवस की बात है, तो 6,000 में से तकरिवन 5500 के करीब मुलाजीम हमने और वो अपने फैमिली के साथ इधर रहना आ रहा है, उसमें से हार्डली 1200 ही लोग जो है गोवर्मेंट आकुमोडिशन में है और बाकी जो है मुझे चारहजार के करीब लोग जो है, रेंट पर कमरे लेकर के यहां कहीं अगर उनका खुद का मकान है तो दुरुस्त करके ज कितना मौजून है हालात वापसाने का अगर इनके, अगर बाकी जो है, दिन बदी काफी बदल रहे हैं, जो अनासिर तपका था अटिनैशनल तपका था, वो कम हो रहा है, वो टाइटन हुआ हुआ है, उनको पता है कि नहीं अब उनके दिन जो है खतम हो गया है, डेपनेट झाल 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 झाल